नमस्कार। बिना पायलट के उड़ने वाले ड्रोन हमारी आपकी जिंदगी जल्द बदलने वाले हैं। Drone Policy को मंजूरी देकर सरकार ने अपने आसमान खोल दिए हैं ड्रोन्स के लिए। अभी इसके सीमित इस्तेमाल की इजाजत मिली है, लेकिन अब आपको आपदा से राहत में, सर्वे में, रिसर्च में, खेतीबाड़ी में ड्रोन वो काम करते नजर आएंगे जो इंसानों के लिए संभव नहीं है और जिनमें लागत ज्यादा होने की वजह से हेलीकॉप्टर या प्लेन का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। तो ड्रोन से रोजगार के नए रास्ते भी खुलेंगे।
वो दिन दूर नहीं जब आप बिना रोक टोक ड्रोन उड़ा सकेंगे। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने सोमवार को Drone Policy जारी कर दी है। इसमें ड्रोन के कमर्शियल यूज को एक दिसंबर से कुछ शर्तों के साथ मंजूरी दे दी गई है। इसके लिए ड्रोन्स को पांच कैटेगरी में बांटा गया है। दो सौ पचास ग्राम तक वजन के ड्रोन्स को नैनो कैटेगरी में, दो सौ पचास ग्राम से दो किलोग्राम माइक्रो, दो किलोग्राम से पच्चीस किलोग्राम स्मॉल, पच्चीस किलोग्राम से एक सौ पचास किलोग्राम तक मीडियम और एक सौ पचास किलोग्राम से ज्यादा के ड्रोन्स को लार्ज कैटेगरी में रखा गया है। ड्रोन उड़ाने के लिए पहली दो कैटेगरी नैनो और माइक्रो के लाइसेंस नहीं लेना होगा, लेकिन माइक्रो ड्रोन्स के लिए पुलिस को सूचना देनी होगी। स्मॉल, मीडियम और लार्ज ड्रोन्स के लिए डी जी सी ए से लाइसेंस लेना होगा। इसके लिए डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म नाम का एक मोबाइल ऐप बनाया गया है। इन ड्रोन्स को आधार की तर्ज पर यूनिक आइडेंटिटी नंबर जारी किए जाएंगे। लाइसेंस के लिए न्यूनतम उम्र अठारह साल होनी चाहिए। इसके अलावा दसवीं पास होना और इंग्लिश की जानकारी भी होना जरूरी है।
तो बहुत बड़े मात्रा में उसमें लोगों को रोजगार भी मिलेंगे, क्योंकि यदि उसको आप देश में ही उसको बनाएंगे तो उसको देश में रोजगार भी मिलेंगे और अनेक अनेक क्षेत्र में उसका काम किया जाएगा। जैसे कि कोई नैसर्गिक आपदा भी आती है तो उसमें भी उसका इस्तेमाल किया जाएगा या कृषि क्षेत्र में भी उसका इस्तेमाल किया जाएगा। ऐसे बहुत सारे क्षेत्र में उसका काम किया जाएगा।
हालांकि ड्रोन से पिज्जा डिलीवरी जैसे सपने अभी सपने ही रहेंगे और ड्रोन्स को हवाई अड्डों, अंतर्राष्ट्रीय सीमा, तट रेखा, राज्य सचिवालय परिसर, सामरिक ठिकानों, अहम सैन्य प्रतिष्ठानों और दिल्ली में विजय चौक के आसपास मंडराने की इजाजत नहीं होगी। रोहन सिंह के साथ गौरव अग्रवाल, दिल्ली।
तो Drone Policy, इसका क्या मतलब है, आपकी जिंदगी कैसे बदलने वाली है, यही आज हम समझने वाले हैं अपने खास मेहमानों के साथ। और चर्चा के लिए जो खास मेहमान है उनके साथ और भी एक खास मेहमान मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और वो है ये ड्रोन जो आप देख सकते हैं मेरे सामने दो ड्रोन हैं और इन्हीं को लेकर एक पॉलिसी हम बनते हुए देख रहे हैं। इस पॉलिसी से क्या कुछ बदलेगा समझाने के लिए स्टूडियो में मेरा साथ दे रहे हैं लेफ्टिनेंट कमांडर और जॉनेट के फाउंडर John Livingstone. रिटायर हो चुके हैं अब ये डिफेंस से और अब ड्रोन जो है ये इनका पैशन है, काम है, सब कुछ है। सेंस बर्ड सोल्यूशन के एम डी मृगांक सिंह मेरे साथ हैं और एविएशन एक्सपर्ट परवेज दमानिया मुंबई स्टूडियो से हमारे साथ जुड़ेंगे। लेकिन सबसे पहले ये दो ड्रोन हमारे सामने हैं और जॉन, आपने इस पॉलिसी फ्रेमवर्क को बनाने में एक अहम भूमिका निभाई है। ये बताइए, आप खुश तो बहुत हैं और आपके ये ड्रोन्स यहाँ पर हमें बहुत खुश कर रहे हैं। स्टूडियो में कुछ अलग चेहरे नजर आ रहे हैं आज यहाँ पर। बताइए, इस पॉलिसी की जरूरत थी अभी आ, काफी समय से बात चलते चलते अब एक दिसंबर से कोई भी उड़ा सकता है ड्रोन।
आ, बिल्कुल आ, यही आ, बहुत आ, एक एक चीज़ था जो पिछले साढ़े चार पाँच साल से हम सारे वेट कर रहे थे। मतलब मैं तो जब से आ, हमारा कंपनी स्टार्ट हुआ है तब से डी जी सी ए के चक्कर काट रहे थे कि पॉलिसी के लिए। तो अभी फाइनली हमें ये पॉलिसी, हम पॉलिसी नहीं बोल बोलना चाहिए इसको, कार बोलते हैं, सिविल एविएशन रेगुलेशंस, वो सही टर्मिनोलॉजी होना चाहिए। पॉलिसी वो एक is not the right word. तो कार जो अभी आया है इफेक्टिव फ्रॉम दिसंबर फर्स्ट, ये बहुत ही चेंजेस लेके आएंगे, का, काफ़ी चेंजेस लेके आएंगे अपनी इंडस्ट्री के लिए। एंड जो पिछले जो ड्राफ्ट था उस ड्राफ्ट में और इस कार में जो आए हैं काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें आए हैं फॉर the industry.
Hmm
industry में जितने भी परेशान थे कि अगर बिलो टू के जी वाला माइक्रो कैटेगरी में जो भी ड्रोन्स बनाएंगे उड़ाएंगे उनके लिए एक कंपलसरी परमिशन लेना पड़ेगा, सबसे बड़ा हर्डल वही था। वो चीज़ अभी जो हटाया गया है वो काफ़ी अच्छा हो गया है।
हम्म
तो जैसे ही अभी आ गया है बिजनेस बहुत लोगों का बढ़ेगा, अनेक categories of sub categories, industries, drone के अंदर ही अनेक अनेक अभी आने वाले हैं।
ठीक है, मृगांक सिंह सेंसबर्ड सोल्यूशन के हमारे साथ हैं और आप ड्रोन से डेटा इकट्ठा करते हैं, एनालिसिस कर करके आप सरकारी कंपनियों के लिए काम कर रहे हैं। ये बताइए, बता रहे हैं यहाँ पर जॉन कि इससे जो है काफी कुछ बदलेगा, इंडस्ट्री को फायदा होगा। किस तरह का फायदा आप देख रहे हैं अब जब रेगुलेशंस आ गए हैं, सामने है, एक दिसंबर से इसकी अनुमति मिल रही है, किस तरह से हम फायदे देखेंगे ड्रोन के?
हाँ प्रियंका जी, मैं जहाँ तक सुन पा रहा हूँ आप इसके फ़ायदे जान के बारे में जानकारी करना चाह रही हैं। हेलो, आवाज़ आ रही है?
जी बिल्कुल,
हेलो हेलो,
जी हम आपको बिल्कुल सुन पा रहे हैं। मृगांक, अपनी बात रखिए, किस तरह से फायदे होंगे?
हाँ, तो ड्रोन्स, जैसे आपसे पहले भी डिस्कशन हो रहा था कि ड्रोन्स एक तरह से मैं कंप्यूटर की तरह समझता हूँ।
चल हाँ,
जैसे न, जैसे नाइनटीन एटीज़ में कंप्यूटर के आने से हर एक फील्ड में एक प्रगति आ गई थी, हर फील्ड में उसका एप्लीकेशन था। आज की डेट में ड्रोन का भी एप्लीकेशन कुछ उसी तरह से हर फील्ड में हो रहा है। जैसे एग्रीकल्चर से लेके कंस्ट्रक्शन, माइनिंग, दुनिया भर में इसका यूज़ हो रहा है। इस इस पॉलिसी के आने से इंडिया को तो बहुत फ़ायदा होगा ही, सरकारी प्रोजेक्ट्स में बहुत फ़ायदा होगा, प्राइवेट प्लेयर्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और हमारी इंडियन वर्कफोर्स दुनिया के लिए भी बहुत फ़ायदा कर पाएगी। Because uh, इससे uh, जो जो यूटिलाइजेशन है, मतलब इसका यूज़ हम लोग अपनी एप्लीकेशंस, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ की एप्लीकेशंस हैं, उसको हम दुनिया में डिसेमिनेट कर सकते हैं।
परवेज दमानिया मेरे साथ हैं। परवेज जी, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी, कैसे तस्वीर बदलेगी एयर ट्रांसपोर्ट की अब भारत में ड्रोन के इस रेगुलेशन को मंजूरी मिलने के बाद?
नहीं, एयर ट्रांसपोर्ट पे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, but the thing is it will revolutionise a lot of areas. बहुत सारे areas this will be extremely cost effective. For example, where helicopters and planes could have been used or could have been used, now today drones will take over. I think law enforcement में, traffic control में, agriculture में, uh, it will be very very effective. And the policy जो मैंने पढ़ा है बहुत detailed policy है, और मैंने और एक पढ़ा कि अमेरिका में भी very similar policy है। On the contrary, American policy is more detailed. There's also a pilot license requirement. Drones below a certain level and drones that are used for commercial purposes, means people who are using it as a business need a specific license. तो मुझे लग रहा है जैसे टाइम पास होते जाएगा, the policy will be more defined, more refined, and it will be more clear. But I think the very fact कि government ये policy लेके आए, that itself, like what they brought about a C A R for civil for uh, use of drones, which is a very revolutionary thing, and the civil aviation uh, uh, ministry को congratulations करना चाहिए कि they have forward thought and they've realized the importance of a product like drone in a country like India, which will be very cost effective in very many many major areas. America में तो actually accident reporting policy of drones भी अभी निकल गई. It has become such a big industry, and I think India also this will grow exponentially. I think the uses are tremendous and very, very far-fetched. But initially it will go slowly.
और यही Users मैं समझना चाहूंगी जॉन आपसे कि हम किस तरह का इसका इस्तेमाल अब देखेंगे। जैसे परवेज बता रहे थे कि ट्रैफिक रेगुलेशन के लिए अमेरिका में इसका इस्तेमाल हो रहा है, भारत में हम देखेंगे एग्रीकल्चर में मदद मिलेगी, इसके अलावा माइनिंग के स्पेस में मदद मिलेगी, कहां कहां ये इसका इस्तेमाल हो पाएगा?
जैसे उन्होंने बोला एग्रीकल्चर और ट्रैफिक मैनेजमेंट ये ही नहीं है, ऑलरेडी इन the last तीन four year three four years हम माइनिंग में यूज़ कर रहे हैं, कोल वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में यूज़ कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा इसका यूज़ हो रहा है फिल्मिंग में। आज के दिन में if you see जितने भी बॉलीवुड मूवीज बन रहे हैं उनमें कम से कम twenty to thirty percent of filming shots are taken using drones. The D G C ने एक बहुत ही अच्छा काम कर दिया जो वेट कर रहे थे। I should congratulate first of all D G C A for doing such a great job. ये बहुत ही अच्छा आउटकम आ चुका है। सो uh, uh, जैसे मैं बोल रहा था कि एप्लीकेशंस का ये तीनों के अलावा और भी बहुत एप्लीकेशंस हैं।
अब इसका इस्तेमाल कौन कर पाएगा? क्या लाइसेंस की जरूरत पड़ेगी अगर इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं? या कुछ कैटेगरीज में देख रही थी कि नैनो ड्रोन है, माइक्रो ड्रोन है, स्मॉल ड्रोन है, लार्ज ड्रोन है, तो उस हिसाब से लाइसेंसेस होंगे।
करेक्ट, उसके हिसाब से वजन के हिसाब से बेस्ड ऑन the weight आपको लाइसेंस के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। नैनो कैटेगरी होगा, आपको लाइसेंस को लाइसेंस के लिए अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, आपको बस लोकल पुलिस को इन्फॉर्म करने करना पड़ेगा एंड आप फ्लाई कर सकते हो। बट उसका भी एक लिमिट है, हाइट लिमिट होगा। हर कैटेगरी का एक वेट लिमिट है, एक हाइट लिमिट है। बेस्ड ऑन that अगर आपको अप्लाई करना पड़ेगा for licence you can apply. And ऐसा नहीं है कि अभी कोई उड़ा नहीं सकता, अब हर कोई उड़ा सकता है, बट अगेन दिसंबर फर्स्ट के बाद।
हम्म और क्या उड़ाने के लिए ट्रेनिंग भी लेनी होगी?
आज का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल लेनी पड़ेगी, बिल्कुल लेनी पड़ेगी।
अच्छा, बिना ट्रेनिंग के नहीं, बिना लाइसेंस के नहीं उड़ा पाएंगे। अगर ढाई सौ किलोग्राम के ढाई सौ ग्राम के नीचे का ड्रोन है तब जो है no no licence no training.
ढाई सौ ग्राम के नीचे तब no training,
उससे ज्यादा भारी है ड्रोन, यानी कि वो स्मॉल लार्ज में आता है तो ट्रेनिंग भी लेनी होगी, लाइसेंस भी लेना होगा।
तो बिल्कुल ट्रेनिंग की जरूरत है।
मृगांक, एक सवाल आपसे, आप काफी समय से काम कर रहे हैं ड्रोन्स के साथ, तो ड्रोन क्या कर सकता है? आप जब एक प्रोजेक्ट लेते हैं तो अभी आप क्या क्या लोगों को बता पाते हैं ड्रोन्स की मदद से? आप रॉ डेटा को कैसे इकट्ठा करके उसको कैसे उसका एनालिसिस तैयार करते हैं, जरा समझाइए एक एग्जाम्पल के साथ।
तो जैसे अगर इसका एग्जाम्पल लिया जाए तो ड्रोन एक तरह से अगर एक एरिया है उसके ऊपर जो है बहुत सारी फोटोज लेके उसको जियो रेफरेंस करता है, जैसे, और हर एक फोटो को पिक्सल में तोड़ के दोबारा एक जो है कंप्लीट गूगल इमेज जैसा एक हाई रेजोल्यूशन फोटो बनाता है, जिसमें हम लोग जो है और कोई भी लेंथ, ब्रेथ, वॉल्यूम ये सब कैलकुलेट कर सकते हैं। सो, इसके एप्लीकेशन जैसे माइनिंग में कोई स्टॉक पाइल मेजर करना चाहता है या हॉल रोड का ग्रेडियंट मेजर करना चाहता है, ये सब ये इसके माइनिंग में एप्लीकेशंस हैं। अर्बन प्लानिंग में फॉर एग्जांपल आपने एक जगह का दो बार सर्वे किया तो आपको ये पता चल सकता है कि कौन से नए घर उस जगह पे आए हैं, कौन सी नई फ्लोर्स बनी हैं, क्या अथॉरिटीज़ को इस बारे में इंफॉर्मेशन है कि नहीं है। ये मतलब एक डेवलप डेवलपिंग वर्ल्ड का एक ड्रोन यूज़ है जो डेवलप्ड कंट्री यूज़ नहीं करती है।
इसी तरह से एग्रीकल्चर में मल्टी स्पेक्ट्रल इमेजिंग के थ्रू आप ये असेस कर सकते हैं कि क्रॉप की हेल्थ कैसी है और आने वाले टाइम में कोई क्रॉप में बीमारी आने वाली है या नहीं आने वाली है। इसमें नियर इंफ्रारेड और इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम का यूज़ किया जाता है। सो so, इसी तरह से और बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जो मतलब इंडिया में और डेवलप डेवलप्ड नेशन में जो ड्रोन्स के लिए यूज़ करी जा रही हैं और आने वाले टाइम में इसमें और प्रोग्रेस ही होनी है। और ये जो पॉलिसी आई है, इस पॉलिसी ने भी इस चीज़ का ध्यान रखा है कि सारे स्टेक होल्डर्स जो हैं उसमें इस पॉलिसी ने एक बहुत फाइन फाइन बैलेंस बनाया है सिक्योरिटी और कमर्शियल एनवायरनमेंट को लेके, और इस फाइन बैलेंस के थ्रू I think India जो है इस ड्रोन रेस में I think दुनिया में सबसे आगे निकलेगा।
बिल्कुल, मैं मुझे लगता है ये जो ड्रोन के रेगुलेशन है इसको मैं सम अप करना चाहूंगी कि एस थ्री है, ये सर्वे करेगा, बताएगा कंपनियों को, सर्वेलेंस करेगा, जहां डिफेंस में हम देख रहे हैं इसका इस्तेमाल भी हो रहा है, लेकिन सिक्योरिटी भी, परवेज, आपको नहीं लगता है सिक्योरिटी जो रहेगी ये एक बड़ी चुनौती रहेगी जब सरकार इस तरह से आसमान खोल रही है ड्रोन्स के लिए, ड्रोन्स के इस्तेमाल के लिए, तो यहाँ पर सुरक्षा भी एक चुनौती रहने वाली है?
नहीं, कोई भी नया, पहले तो मैं एक बात बताना चाहता हूं कि even in the Kerala floods, drones were extensively used and they were a very, very big help. Drones in an emergency yes. situation, this is also very important, can be used for delivering medicine, delivering emergency supplies, which will also be a big thing. Yes, now you are saying कोई भी चीज नई invent होती है, तो there are certain risks involved, certain problems involved. I'm sure when the cars were first started, people were worried the misuse of the cars, how they will do, how they will affect the road, how will work on the traffic. वैसे roads के भी there will be some disadvantage. I mean, there will be some areas where they can be misused, but like in America, every person who flies a drone has a license. अगर उसको drone बेचना है तो he has to inform the government. So any drone that is being used can be tracked down to the person who's specifically using it. दूसरा, इसको crowd control में, rioting में, इसमें इसमें it can be a big use. Yes, there are certain risks that are involved. That drone can be used, misused. Right now, for example, it, for the Venezuela president, the attack was done, that was done by a drone. But we cannot worry about what the risks are going to be in future and stop new technology will coming in. So I think even now computers are misused by criminals. I mean, that is there, but I think the advantages far outweigh the risks that will be involved in the long run. इसलिए इसका बहुत advantages है, and again, like I am saying, it's a very very fast step ahead. और मैं और एक बताना चाहता हूँ, जैसे दूसरे areas में technology fast हो रही है, the technology in the area of drones is moving much, much, much faster. So we can expect huge technology advancement in a very short time in this area, which is very, very well researched and moving very, very fast all over the world.
बिल्कुल, तो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। ड्रोन्स के फायदे तो बहुत हैं, नुकसान भी हो सकते हैं। इसके इस्तेमाल किस तरह से हो रहा है इस पर नजर रखनी होगी। आ, साथ ही में जॉन, सरकार ने कुछ एरिया भी इसमें मार्क आउट किए हैं कि आप वहां पर नहीं उड़ा सकते हैं, वो कौन से एरियाज रहेंगे?
प्राइमरली वो एरियाज होंगे जहां जहां एयरपोर्ट्स होंगे, डिफेंस एस्टैब्लिशमेंट्स और एनी सेंसिटिव एस्टैब्लिशमेंट जो डिमार्केट कर चुके हैं कि यहाँ पे कॉमन uh, uh, मतलब आम आदमी जा नहीं सकता है, उन एरियाज में यहाँ पे हमें जान मतलब फ्लाई नहीं कर सकते हैं। स्पेशली दिल्ली के लिए तो काफ़ी uh, ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट करके रखे हैं।
हम्म
राजभवन से we can not fly for some radius.
तो इन नियम कायदों का भी ख्याल रखना होगा। लेकिन परवेज जैसा जिक्र कर रहे थे जॉन कि इसका इस्तेमाल डिजास्टर रिलीफ पहुंचाने में केरल में किया गया है इस बार, क्या?
बिल्कुल बहुत, हाँ, यस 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 बिल्कुल, काफ़ी लोगों ने, काफ़ी ड्रोन ऑपरेटर्स एंड कंपनीज आगे आके बहुत हेल्प किया है एंड ये काफ़ी यूजफुल चीज़ है। ये चीज़ जहाँ जहाँ लोग पहुँच नहीं पा रहे हैं, इनफैक्ट हेलीकॉप्टर हर जगह जाके ढूंढ नहीं पाते हैं, सो ड्रोन्स are बहुत छोटे हैं, वो जाके अपनी कैमरे के जरिए हर कोने कोने में क्या क्या हो रहा है सब कुछ देख सकते हैं। इसका एक और एडवांटेज है कि एक थर्मल इमेजिंग कैमरा अगर इसके नीचे लगा देंगे, वो अपना heat signature of the body उसको सेंस करके अगर कहीं पे कुछ शैडो भी है, उसके नीचे भी अगर कोई छुप गया है, मतलब वो दिखाई नहीं दे रहा है, तो वहां से इसको देख के हम उनको भी बचा सकते हैं। बहुत ही अच्छी चीज़ है, इससे तो बहुत ज़्यादा फायदा है। बट uh, कुछ जगह है जहाँ, जैसे कि अभी वेनेजुएला में हुआ था वो जो इंसिडेंट है, वैसे इंसिडेंट्स काफ़ी हो सकते हैं, इसीलिए ये कार जो आया है इसके लिए काफ़ी टाइम लग गया है। तो अभी काफ़ी स्ट्रीमलाइंड है। हाँ, एक चीज़ है, हमें अपना जिम्मेदारी निभाना पड़ेगा। It's our responsibility as a citizen to use this technology in the best way.
बिल्कुल। और यहाँ जो दो ड्रोन्स आप लेकर आए, जरा समझाइए ये क्या करते हैं और ये क्या है?
अच्छा, ये जो छोटा जो ड्रोन दिख रहा है ये लेस देन टू केजीज है, तो ये this comes under micro category.
प्रियंका जी, मैं एक पॉइंट
ये जो आपके सामने जो Johnnette J R three ड्रो जो ड्रोन जो है ये ये about four point five K G है। सो ये स्मॉल ड्रोन कैटेगरी में आता है। तो इसके लिए बिल्कुल बड़ा आपको registration, there is unique identification number लेना पड़ेगा, plus U A O P unmanned aircraft operator permit, ये दोनों इसके लिए जरूरी है। लेकिन इसके लिए registration of the drone is mandatory, जैसे कि यूनिक you I N जो है वो मैंडेटरी है, लेकिन U A O P mandatory नहीं है।
ठीक है, परमिट चाहिए होगा आपको जब इस तरह का बड़े ड्रोन का इस्तेमाल करेंगे।
ये इसके लिए बड़े ड्रोन्स को
छोटे के लिए आपको एक you I N, एक unique identification number यहाँ पर लेना होगा।
U I N identification number वो मैंडेटरी है, बट दोनों के लिए पुलिस में इन्फॉर्म करना बिल्कुल जरूरी है, इंक्लूडिंग नैनो।
बिल्कुल, तो ये ख्याल रहे कि आपको पुलिस को बताना कि आप ड्रोन का इस्तेमाल इस एरिया में कर रहे हैं, लेकिन साथ ही में इस रेगुलेशन में ये भी कहा गया है कि ये आपके नजरों से दूर नहीं जाना चाहिए, यानी अभी छोटे डिस्टेंसेस में ही इसका इस्तेमाल होगा। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद समझते हैं कि ड्रोन का इस्तेमाल अभी कहां कहां अलाउड नहीं है और आने वाले समय में क्या और होते हुए हम देखेंगे? ये तो पहला कदम है, आगे और भी कदम उठाने हैं ड्रोन को। एक छोटा सा ब्रेक लेकर अभी वापस आ रहे हैं।
एक दिसंबर दो हज़ार अठारह से भारतीय आसमान में ड्रोन उड़ाने की इजाजत मिल गई है। बिना पायलट के उड़ेंगे ड्रोन, लेकिन अभी भी पिज्जा आपसे दूर ही रहेगा। जी हाँ, पिज्जा की डिलीवरी अभी ये ड्रोन नहीं करने वाले, इसमें वक्त लगेगा। जॉन, ये बताइए पिज्जा की डिलीवरी कब होगी? सब यही जानना चाहते हैं। कब हम जब ई कॉमर्स से ढेर सारी शॉपिंग करेंगे तो एक ड्रोन उड़ के हमें सामान देगा?
वेल, अपनी आ, इंडिया के लिए खासकर सिटीज लाइक दिल्ली के लिए थोड़ा सा दूर है, इतना जल्दी आ, हम ये नहीं देख पाएंगे, क्योंकि एज पर अभी जो कल का कार जो आया है इसके हिसाब से आ, कोई भी ड्रोन से आप डिटैच नहीं कर सकते हो, which means delivering is detaching, तो डिटैचमेंट अलाउड नहीं है फिलहाल के लिए।
हम्म
That was the reason जो वेनेजुएला में जो हुआ था वो इंसिडेंट, प्रेसिडेंट पे अटैक हुआ था, that is detaching from the drone and attacking. So ये चीज हो सकता है, तो सुरक्षा के, हाँ जी,
हम्म ठीक है, तो सुरक्षा जो है यहाँ पर ताक पर रखी जाएगी। अगर हम इसकी इजाजत देके आप इसमें से कुछ अटैच कर सकते हैं, जिसके लिए तैयारी और पुख्ता करनी होगी।
इसीलिए।
लेकिन ऐसा नहीं है कि तैयारी पुख्ता नहीं है। मृगांक मुझे बता रहे थे कि एंटी Drone Policy पर भी सरकार बहुत गंभीरता से सोच रही है। मृगांक, अगर कोई ऐसा ड्रोन पकड़ा जाता है आसमान में जिसने परमिशन नहीं ली होगी और वो ऐसे इलाके में है जिसे वहां नहीं होना चाहिए, तो सरकार इस पर भी काम कर रही है, आप मुझे बता रहे थे।
हाँ जी हाँ, हाँ, ये हम लोग लास्ट अक्टूबर से गवर्नमेंट के साथ इस पॉलिसी में उनके साथ काम कर रहे हैं। इनफैक्ट गवर्नमेंट ने सारी technologies, radar technology, radio frequency technology, optronics, हर टेक्नोलॉजी से दुनिया भर से लोग कंपनीज बुला के हमारा एक तरह से टेस्टिंग और कंपटीशन करवा रखा है, उस टेक्नोलॉजीज को आइडेंटिफाई कर रखा है। इसीलिए मतलब ये पॉलिसी जो आई है और ये सरकार की जो प्रिपेयर्डनेस है for anti drone solutions also, ये दोनों मिलके बहुत एक अच्छा सोल्यूशन निकल के आ रहा है। अब आ, हम ज, जैसे जो रेडियो फ्रीक्वेंसी टेक्नोलॉजी है उसमें तो यहाँ तक कि जो पायलट है उसका भी पता चल सकता है कि पायलट कहाँ से उड़ा रहा है ड्रोन को। सो, अभी पूरी तरह से टेक्नोलॉजी मैच्योर नहीं हुई है दुनिया भर में, बट गवर्नमेंट का शुरू से ही इस टेक्नोलॉजी में पार्टिसिपेट करना, सब दुनिया के फ्रंटियर पे रहना इस टेक्नोलॉजी में एक जो है इंडिया के लिए बहुत अच्छी बात है।
यानी एक डर रहता है जॉन कि इस तरह की तकनीक का इस्तेमाल स्पाइंग के लिए हो सकता है, आपकी जासूसी के लिए हो सकता है, गलत इस्तेमाल हो सकता है, तो उससे कैसे टैकल करेगा? क्योंकि जब दिसंबर से इनके लिए आसमान खुल जाएगा और ये जब उड़ेंगे तो जैसा हम कहते हैं सिक्के के दो पहलू हैं, कुछ लोग इसका गलत इस्तेमाल करेंगे, उनके बचने के लिए या उनके अंदर भय कैसे सरकार पैदा करेगी कि आप इसका गलत इस्तेमाल ना करें?
इसलिए ये पॉलिसी या कार जो है आ चुका है। एक क्लॉज डाल डाले हैं, कोई भी ड्रोन फ्लाइंग करेंगे तो उनको पुलिस को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, let it be even nano category, तो आपको इन्फॉर्म बिल्कुल करना पड़ेगा। नहीं करोगे बिना पुलिस का जानकारी कोई भी कहीं भी ड्रोन अगर फ्लाई करेंगे तो that becomes illegal. It's basic example, मैं किसी के परमिशन के बिना फोटो नहीं ले सकता हूं।
आपके पास परमिट है, आपके पास you I N है, तब भी आपको पुलिस को इसकी जानकारी देनी है कि आप इस इलाके में ड्रोन का इस्तेमाल करें।
नहीं, कहीं भी आप ड्रोन फ्लाई करोगे, परमिशन हो या ना हो, आपको लोकल नियरेस्ट पुलिस को बोलना ही पड़ेगा।
यानी नैनो भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको पुलिस को बताना है कि इसका इस्तेमाल हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल इन्फॉर्म करके ही करना पड़ेगा,
परवेज दमानिया, आखिरी में आपके पास आना चाहूंगी, आपको क्या लग रहा है ये ड्रोन की पॉलिसी अब आगे जाते हुए आप क्या कुछ देखना चाहेंगे इसके अंतर्गत आए? आप भी चाहते हैं ना कि पिज्जा डिलीवर हो, आपके मुंबई शहर में भी बहुत ट्रैफिक होता है हमारे दिल्ली की तरह।
नहीं, नहीं. नहीं, नहीं, I think the policy will keep getting fine-tuned as all government policies over a period of time. I don't think, uh, John may know better, but I don't think that every time you fly, you have to inform the police. Is it correct, John, that every time you fly, I have to inform the police, or once I buy it, I have to inform the police? Because if every time you have to inform the police, every time you want to fly it, I think it becomes a very complex issue here. So is it, so,
John, हर बार बताना है,
बिल्कुल बताना पड़ेगा।
so every day?
बिल्कुल बताना पड़ेगा।
So, I mean, I, I think, I think, but I think every time, every weekend, if I want to fly it, I have to inform for recreational purposes, I will go and have to inform the police.
John इस पॉलिसी में बनाने में जुड़े रहे तो वो कह रहे बताना ही पड़ेगा आपको।
I think that,
Sir, recreation recreation is also considered as drone flying.
so every Sunday, if my son wants to fly, he has to inform the police.
Hobby flying is not allowed. Every time you fly आपको बोलना पड़ेगा।
But just inform, just inform.
ठीक है, चलिए, हाँ ये तो बात निकल गई, लेकिन परवेज मेरे इस सवाल का आपने जवाब नहीं दिया। आप चाहते हैं कि नहीं?
No, I think, no, no, I think, I think, I think, I, I agree with you.
मुंबई में तो बहुत ही इसको लेकर के विवाद भी हो गया था जब किसी ने पिज्जा डिलीवर करवाया था।
I think it has to come. It's a matter of time. And the government, like all areas, will open this up. And I am sure the drones will be used for commercial purposes. Like it's step by step. I think this is the first step. Let's see how it goes.
बिल्कुल
And I think if there are no issues, no criminal cases, nothing serious, I am sure the government will open up future. I have no doubt about it, that one day we will get our pizza and Amazon books delivered by drone.
ठीक है, तो step by step अभी आगे बढ़ेंगे। पहला कदम हम देख रहे हैं, एक दिसंबर दो हज़ार अठारह से ड्रोन उड़ाने की अनुमति मिल रही है। और यहां मैं अपने सभी गेस्ट का धन्यवाद कहना चाहूंगी, उन्होंने वक्त निकाला। और दीजिए इजाजत, इंतजार रहेगा कि कब ड्रोन पिज्जा लेकर पहुंचेगा आपके घर। नमस्कार।